हैलो एन वेलकम दोस्तों कैसे हो आप सभी उम्मीद करता हो कि सभी अच्छे होंगे और मेरी वीडियो का थुरू आपको अच्छी इंफोर्मेशन मिल रही होगी दोस्तों आज हम बात करने वाले फोरेक्स ट्रेडिंग का सबसे इंपोर्टेंट एक टॉपिक जिसका नाम है लौट साइस का बारे में उस lot size से तो आप अगर forex market में trading करते हो तो इस वीडियो आपके लिए काफे ज्यादा helpful है आपको बहुत कुछ सिखने को मिलेगी and details में सिखने को मिलेगी lot size का बारे में तो वीडियो को एम तक जरूर देखिए अगर आप चैनल में new है तो इसी तरह online learning related videos के लिए चैनल को subscribe कर लिजिए और bell icon में click कर लिजिए और आपको बताते हैं अब अगर अभी तक आप हमारे telegram channel को join नहीं किये तो जल्दी से आप telegram channel को भी join हो जाईए तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वोश्ट किये start करते हैं आज का topic को दोस्तों आज का इस वीडियो से हम जानेंगे कि lot size का मतलब actually में क्या होता है and आप जब trading करेंगे तो lot size अगर जो जो lot size अब लेंगे तो हर एक lot size का meaning क्या है and आपके trading में उसमें क्या फरक पर सकता है तो सबसे पहले तो हम जान लेते कि चार तरह का lot size होता है और पहला lot size है standard lot, second mini lot, third micro lot and fourth nano lot इसमें से अभी जितने भी trading platform है ज्यादा तर आप पहला का जो तीनो lot size को देख रहे हो इसी तीन lot size का भी उसकर सकते हो nano lot को बहुती कम platform है जो support करता है तो हम basically जानेंगे यह तीनो lot का बारे में standard lot, mini lot and micro lot तो सबसे पहले हम जानते है standard lot का मतलब क्या होता है तो standard lot का मतलब होता है जिसको आप decode करते 1.0 में एक standard lot का मतलब है एक लाक units तो अब सोचेंगे कि आपकी units मतलब क्या है तो जादा तर units depend करता है कि आपका base currency क्या है तो अगर आप नए account open करेंगे forex में तो आप से पूछा जाता है कि आपका base currency क्या रहता है तो ऐसे जादा तर users का अगर all over international users का माने तो USD ज्यादा तर users का जो है base currency रहता है तो यहां हम मान सकते कि एक standard lot का मतलब होता है एक लाक USD यह किसी का अगर base currency है यूरो तो मान सकते हैं एक standard lot का मतलब है एक लाक यूरो तो हम लोग अभी ज़्यादतर लोग USD कोई base currency में उस करते हैं इसलिए हम जानेंगे कि एक standard lot size का मतलब होता है एक लाक USD या एक लाक डॉलर तो अभी आपको बता दे कि इसका मतलब क्या होता है तो suppose कि आपने जो account यू currency आपका जितना portfolio है आपको leverage दिया जा रहा है उसका 200 गुना यानि अगर आपका 200 गुना leverage है तो आप जो है एक standard lot size trade open करने के लिए आपका account में होना होगा 500 डॉलर यानि एक standard lot size का अगर आप trade open करना चाते हो तो आपका जो portfolio है आपका जो equity है वो होना होगा 500 डॉलर अगर leverage 200 टाइम्स का है तो अगर आप जो है अभी current situation में कोई भी trader का या कोई भी broker का account open करते हो तो आपको जो है देखा जाए average 200 टाइम्स या 100 टाइम्स या 500 टाइम्स तीनोतर रहा का default leverage मिलती है तो अगर आपका leverage 200 टाइम्स है तो one standard lot size का trade open करने के लिए आपका account का balance होना कि इसमें जो है एक पीप का मतलब कितना होता है तो अगर आप one standard lot size का trade open करते है तो एक पीप का मतलब होता है 10 dollar यानि अगर market 10 pip up or down हुआ यानि 10 pip का changes आया आप जो currency में trade कर रहे हो यानि अगर आप EURSD में trade करते हो तो अगर EURUSD का price 1.1010 से 1.1020 हो गया यानि 10 pip का up and down हुआ तो आप जो है आपको हो सकता है 100 dollar का फाइदा या 100 dollar का loss तो हाप सोच सकते हो सिर्फ अगर 10 pips का up and down हो जाए and trade अगर आपका एगंस चल जाए तो आप जो है अर्णिंग करेंगे 100 dollar या अगर trade आपका जो है एगंस चल जाए तो आप जो है लॉस करेंगे 100 dollar अगर trade आपका त अगर आप loss करेंगे $100, तो यानि only 10 pip का भी अगर fluctuation हो जाए, तो उस time पे आप $100 कमा भी सकते हैं, या $100 गवा भी सकते हैं, तो एक बहुत ही risky lot size है, one standard lot size, तो second हम बात करते हैं कि mini lot size, तो mini lot size हम किसको कहते है, mini lot size मतलब है 0.1, इसको आप कह सकते है, mini lot size, इसको आप 0.1 भी कह सकते है, इसको decode किया जाता है 0.1 में, तो one mini lot size मतलब होता है 10,000 unit यानि 10,000 dollar, तो हम बात करते हैं कि mini lot size open करने के लिए आपका account में कितना balance होना चाहिए है, अगर आपका leverage 200 times का है, याद रखिए कि अगर आपका leverage 200 times कर रहे हैं, तो आपको mini lot size open करने के लिए आपका account में balance होना होगा 50 dollar, तो ऐसे में अगर हम बात करें कि इस mini lot size में 1 pip का मतलब होता है 1 dollar यानि अगर 10 pip भी market up and down चले जाए तो आपका profit हो सकता है 10 dollar या आपका loss हो सकता है 10 dollar यानि euro HD का price अगर 1.1010 से 1.1020 चल जाए तो आपका 10 dollar आपको profit भी हो सकता है या 10 dollar आपको loss भी हो सकता है तो इसके बाद जो lot size आता हो है micro lot तो micro lot का मतलब है 0.01 यानि one micro lot का मतलब होता है 1000 unit या 1000 dollar तो micro lot आपको open करने के लिए अगर आपका 200 times का leverage रहे आपका account में आपका pass तो आप जो है एक micro lot open करने के लिए आपका account में होना होगा 5 dollar यानि अगर आप एक micro lot का trade open करना चाहते हो तो आपका pass अगर 200 times का leverage रहे तो आप जो है आपका account में अगर 5 dollar भी रहे तो आप एक micro lot का trade open कर सकते हो तो इससे बात करते हम profit and loss का तो इसमें micro lot में 1 pip का मतलब होता है 10 cent यानि आप इसे कह सकते हो 1 pip का मतलब micro lot में होता है 10 cent यानि अगर 10 pip का up and down अगर हो जाता है अगर EURSD का price 1.1010 से 1.1020 आ जाए तो उस time आपको हो सकता है 1 dollar का profit या 1 dollar का loss तो आप सोच सकते हो कि lot size कितना important है trading में अगर lot size का आपको idea ना रहे तो हो सकता है कि आप जादा दिन तक इस market में tick ना पाओ तो मैं आपको बता दूँ कि आपका जितना भी portfolio है उसका हिसाब से आपको जो है कैसा lot size open करना है वो आपको इसके बाद decide करना है आप जितने जादा risk लोगे आप उतना जादा आपको profit भी हो सकता है उतना जादा आपको losses भी हो सकता है तो उम्मीद करता हूँ कि आज का इस वीडियो से आपको बहुती अच्छे से समझ में आ गया होगा कि lot size का मतलब क्या होता है अगर अभी तक आपका मन में कोई doubt रहे आप नीचे हमारे comment section में बता सकते हो वीडियो को अच्छा लगे तो like जरूर करना और इसी तरह details में अगर आप trading को सीखना चाहते हो तो channel को अभी subscribe कर लो and bell का icon में click कर लो तो दोस्तो मिलते हैं next video में और एक interesting सा video का साथ तब ते कले goodbye जाहिंद